सभी साथियों को सभी छात्रों को गुड इबनिंग आदित्यद्वंसी जी जुड चुके हैं लक्षमन बगेल महेश कुमार राहुल रवी अमित आदित्यादव प्रियंका सरोज मोहित प्रिया कौसल और कौन जुड़े हैं भईया सुधान सु और आरती सिंग ठीक है सभी को गुड इबनिंग क्लास को पूरा इंडे तक देखना और अपने साथियों को सेर करना ये आपकी एक सब्ताह ट्रायल क्लास एक परकार से होगी ट्रायल बोले या जो भी समझो यानि जहां तक पढ़ा दिये थे उसके आगे पढ़ाएंगे चैप्टर 9 से एक जुलाई से आ मतलब इतना आप सभी को याद रखना है कि जितना भी आपके दोस्त हैं साथी हैं आपके साथी के भी साथी हैं आपको सब को सेर करना एठीक है ना संध्या कुस्वाह बिनोद पाल नीतेश सब का कमेंट आ रहा है ठीक है चलो फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं अभी सुरू इसे सुरू से पढ़ाएंगे और हाँ जो पढ़ाएंगे इसका मतलब यह नहीं कि तुमको सुरू से पढ़ना है यह अध्याय बिल्कुल सुरू से है सब को पढ़ना है ध्यान से और जो इस कलास में नहीं पढ़ेगा उसे फिर सुरू से वाली कलास भी नहीं मिलेगी रहो ना नितेश कुमार समझ में आरा ना बच्चा चलो देखो तो यह आपका होगा अध्याय या फिर बोले चैप्टर या इक्सरसाइज 9 आप सभी जल्दी से यह बताओ कितने बच्चों के पास किताब है जल्दी बोलो यास क्या आपके पास NCRT बुक है NCRT जो किताब होती है उसका सिलेबस सभी से मैच खाता है चाहे आप UP Board से हैं, CBSC Board से हैं, विहार Board, जहारखंड Board, MP Board, किसी भी Board से हैं क्योंकि हमारे यहां जो बच्चे पढ़ते हैं आल इंडिया से पढ़ते हैं पूरे देश से तो कोई बिसेस बोर्ड का हम नहीं पढ़ाते हैं जो मुख ए NCRT होता आपका नेशनल लेवल का वही पढ़ाया जाता है मतलब सरकारी वाला एक परकार से मानलो राज्य वाला नहीं ठीक है केंदर वाला तो CBSC वाले जो बच्चे हैं उनके लिए भी इंप्वार्टेंट है CBSC बोर्ड की किताबों के कोईश्चन भी यही है सेम बस उसमें लैंग्वेज हिंदी के मतलब बदले इंगलिस होगी पहला कोईश्चन पढ़िए जो जो किताब लिए हैं नितेस कुमार किताब क्यों नहीं है बाई किताब लेके बैठो सभी सभी के पास किताब होनी चाहि पर बना लेंगे यहां पर हमें छे आकृतियां दी गई हैं तो उनमें से हम पहले कुछ खीचने की कोसिस करेंगे ठीक ना भया देखो बाबू समझो मतलब समझो पहले इन आकृतियों को हम बनाते हैं इसके बाद देखो आगे बाद बढ़ाते हैं समझो सभी ध्यान से समझो एकदम प्यार से ये देखो ये क्या है फिगर है पहला है ये आएसे बना है ये यहां और ये यहां ठीक है इसके नाम क्या दिये गए हैं बताओ सभी तो सोनम देवी बहुत अच्छे थैंक्यू रभी कुमार इसके नाम बताओ तो फिगर में क्या दिया है जिनके पास NCRT किताब नहीं है वो किताब ले ले ABCD इनके नाम दिये हैं किताब में और जो आपका ये बीच वाला बिंदू है इसका नाम क्या है पी है देखो अगर आप एक कुश्चन समझ जाओगे पहला पार्ट तो आप सारे पार्ट कर लोगे इसमें कुछ नहीं करना है सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना भया सीखना है ठीव थिक है सिर्फ और सिर्फ आपको सीखना अटाउय तो इसको हम पढ़ा तो दे रहें पहले लेकिन इसके बाद अभी एंग आपको कंसेट सिखाएंगे एक कुश्चन तुम्हें आपको बतादू ठीज है लेकिन अभी आपको कंसेट सीखना पड़ेगा ठीक है समझ रहे हो ना एक लास है जब इसे कुमार कुछ समझ में आ रही बात है न देखो तो कुश्चन पढ़ते हैं कहरा कि निमनलिखित आकृतियों में से कौन सी आकृतियां एक ही आकधार और समानतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं ऐसी इस्थिति में उभैनिष्ट आधार और समा परनाक सब्द है न उभैनिष्ट का मतलब होता है कौमन इसको याद कर लो अपना समझ लो उभैनिष्ट जो है बड़ा कठीने कौमन आसान है न तो कहरा कि जो यह आकृतियां दी गई है इनमें कौन सी आकृति ऐसी है जिनके आधार और समानतर रेखाओं के बीच इस्थि बोलो समान है की नहीं समझो भैया इसमें एक चतुर्भूज है समानतर चतुर्भूज दिख रहा की नहीं तुमें दिख रहा है न एक समानतर चतुर्भूज है A B C D है न क्या है समांतर चतुर्भूज है ABCD बोलो है और इसके अंदर एक तिर्भूज भी है PCD है की नहीं बोलो है की नहीं तो यह क्या है एक समांतर चतुर्भूज है ऐसे जो कि आपको दिख रहा है और PCD यह क्या है एक तिर्भूज है तो ये पूछ रहा है कि इनमें कौन सी आकृती में कौन से फिगर में इस चतुर्भुज और तिर्भुज का आधार समान है और वो दोनो एक ही समानतर रेखाओं के बीच बने हैं इस तरह के और भी बहुत सारे फिगर दिये गए हैं छे आकृतियां दी गई है बोलो है कि नहीं इसमें है न यस इसको आप लोग यस करोगे पहला यस है पहला यस है क्यों यस है सादू यादो समझ में आ रहा है न ममता चाची गुड इबनिंग भाई नाम है इनका मैं ऐसे नहीं बोल रहा हूँ देखो समझो है न क्यूं देखो इसका आधार अगर लें तो सीडी है आधार क्या है सीडी है यह बेस है और पी सीडी या फिर पी डी इसी तिर्भूझ भी इसी आधार पे बना है ये चतुर्भुज जो है वो भी इसी अधार पे बनाई ये S हो गया इसके अलमा जो समानतर रेखाएं हैं जो दो समानतर रेखाएं हैं C, D और A, B A, B और C, D जो है ये क्या है? पैरलल लाइन है तो इनी की बीच में तो ये तिर्भुज बना है न तो यह क्या हो गया यस समझ गये ना यस लेकिन इसके पहले हमें concept सीखना जरूरी है यह तो मैंने पहला exercise का पहला question पहले करवा दिया लेकिन इसके पहले हमें क्या सीखना बहिया इसके पहले हमें concept सीखना जरूरी है और वो concept क्या है वो concept मैं आपको बताऊं तो ऐसे थोड़ा आफा लंबा हो जाएगा आप कहो तो मैं बता दूं या फिर इसका वीडियो दे दूंगा कांसेप्ट बता दूं पहले कि नहीं कांसेप्ट का आपको ऐसे वीडियो दे देंगे नहीं तो आप लोगों को मज़ा नहीं आएगा है ना उसमें थोड़ा सा बोरिंग टाइप का लगेगा तो चलो अगला भी कुश्चन एक और करवा देते हैं आप लोग देखते चलो इतना लिख लो जितने भी साथी जुड़े हैं सभी सभी छात्र इस कलास को लाइक करेंगे और दोस्तों में भी सेयर करेंगे और याद रहे कि एक जुलाई से आपका बिल्कुल स्टार्टिंग से पढ़ाया जाएगा आप लोगों को तब तक जादा फिजादा साथियों क आप लोग देखो ध्यान से सिकेंड फिगर पहले बना लेते हैं देखो बाबु पढ़ाई कर लो नाम के चपकर में बहुत से बच्चे परिसान रहते हैं तो नाम के लिए मत परिसान रहो हमारी कोशिस होगी कि अगली कलासेट से आपको चित्र भी नहीं बनाना यहां पर पड़ेगा इसका भी हम आपको फोटो दिखा देंगे ऐसे तेड़ा मेड़ा आप देखो दूसरा कोशिचन है ना आपके बुक में कि नहीं है कि ऐसा ही कुछ है ना दूसरा कि बहुत गड़बड़ बन रहा है लेकिन चलो बना लो फिलहाल जैसे भी बन रहा है सिकेंड वाला बनाओ चलो जल्दी बनाओ ऐसे है नहीं है ऐसे मिलता जुलता है मैं बना दे रहा हूं बाकि आप समझ रहे हो किताब है सबके पास है बहुत जादा मुझे बनाना नहीं आता है आपको सिर्फ और सिर्फ कांसेप्ट सीखना है कि कैसे क्या इसका मतलब है इस नहीं आम जो अमझ यह बापी मोहंक्ती तो बीना अत्रक्श ही जाह हूं फिक है अब यह क्या इन दोनों का जोभी इसमें दो आक्रतिए आपको दिख रही है उनके आधार समान है बोलो yes, है समान की नहीं, बताओ, दोनों आकरतियों के आधार समान है या नहीं, base equal है की नहीं, भाई एक आकरती आपकी ये बन रही, PQRS, और एक ये बन रही MN, और इसके जहां जहां ये मिल रहा है उस पर तो कोई नाम इंहोंने फिलाहाल अलग से दिय यह कि नहीं कि दिया है ना वो दिया है दिया है ठीक है यह इसी पर मिल रही भाई जहां से निकली है यह फिगर कुछ ऐसा है मुझे कम समझ में आ रहा था ऐसा है ठीक है इनके आधार समान है नितेश जी हैं बिलकुल अब इनके आधार समान है दोनों के जो बेस हैं आरियस हैं क्या है आरियस हैं लेकिन क्या ये जो दो समानतर रेखाएं हैं आपकी समानतर चतुरभूज में पी क्यू और आरियस क्या ये इन से मिलते हुए बना है की नहीं बताओ बना है जैसे ये वाला देखो पी इसमें जाक से है या नहीं है बोलो नहीं है कि है नितेश जी बताओ अब इसे कुस्वाहा इस तरह से ये इसमें मैच नहीं कर रहा है नहीं कर रहा है तो क्या करोगे किताब जो भी साथी लिए हैं जितने भी छात्र बुक लिए NCRT कि उनको समझ में आएगा किताब काँ पी लेके नहीं आओगे तो हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है समझ रहो ना इसलिए किताब लेकर के जुडो कलास में पढ़ो प्यार से समझो बीना किताब के आओगे तो कुछ नहीं होगा समझ रहो ना चलो तो यह नो हो गया क्योंकि इसका आधार तो दोनों का समान है लेकिन जो यह बात करें दोनों समान तर रेखाएं हैं यह इन से होते हुए नहीं बन रहा है और question में क्या कह रहा था मैं एक बार फिर से पढ़ दे रहा हूँ अभ्यास या exercise 9.1 का पहला question है कह रहा कि निम्लिकित आकृतियों में से कौन सी आकृतियां एक ही आधार और एक ही समांतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं ऐसी इस्थिती में उभैनिष्ट आधार और दोनों समांतर रेखाओं लिखिये अच्छा चलो बताओ एटू कलासेज यस ओ सोनी संतोस भाई नाम तो इन्होंने बड़ा गंदा टाइप का लिखाया बना करके कि कोई जान न पाए क्या लिखाया संतोस मिसरा जी आप ही बताओ पहले चित्र में कामन आधार क्या है जल्दी बताओ उभैनिष्ट आधार क्या है कामन बेस इन दोनों में क्या है बताओ जल्दी बताओ कोई है दोनों में बताना है यह कुश्चन में कहा है कि किसमें ऐसी स्थिति है और जिसमें है उनका बेस और समानतर रेखाओं के नाम लिखो ऐसा कह रहा है तो पहले में क्या हो जाएगा बच्चा जो कॉमन बेस है वो सीडी है तो क्या लिखोगे उभैनिष्ट आधार हिंदी में लिखना है लिखेंगे सिबेसी लिखेंगे कॉमन भेस हैं अब है अधार कितना है सीडी क्या है सीडी है पंका जी याद द आरा समझ में नीतेश जी बिलकुल बारिस हो रहा है अभी अभी हम भीक के ही आये है आपकी क्लास के लिए नहीं तो क्लास आपकी छूड़ जाती आज से बोला था फिर गड़बड हो जाता और समांतर रिखाएं क्या-क्या है भैया हो समांतर चतुर्भुट जो बन रहा है उसमें A, B और C, D समांतर है ना बोलो है की नहीं A, B और C, D अच्छा कुछ लोग को यह नहीं पता समांतर क्या है जानते हो पैरलल और परपेंडी कुलर क्या होता है अध्याय आठ में पढ़ाया गया था जो चैप्टराइड पढ़े उनको पता होगा समांतर और लंबवत क्या होता जानते हो जैसे रेल की पटरी है ना बच्चा बगल बगल ऐसे जाती ना बबू ऐसे ऐसे वो कभी एक दूसरे को काड़ती नहीं है मतलब एक दूसरे को ऊपर चड़ती नहीं ऐसे सीधा निकल जाती है तो यह क्या होती है समांतर होती है और लंबवद का मतलब क्या है लमबवत है समांतर समझ गए नमख जलो और इसंटे लिखलो यह लिखो लिखो समांतर रेखाएं तो पहले वाले में कामा सीडी यह हो गया पहला दूसरे में आओ स्टी केंट वाले में में चलो आओ इसमें कोई बताएगा अरे इसमें दिमाखी नहीं लगाना है यह वो है ही नहीं कंडीशन फाल नहीं कर रहा हो उसके आधार तो दोनों समान है लेकिन उसमें जो समानता रेखाए हैं उन दोनों के बीच ये चितर नहीं बन रहा बीच वाला इसलिए वो गलत है वो है नहीं ठीक है वो नहीं सही है अब तीसरा φिगर हम बनाते हैं तीसरा चितर आपके बोर्ड में बना सकते हैं जगा है ना, चलो ठीक है तो बच्चा तीसरा कुछ अजीब टाइब का बना है आप लोग अगर देख पा रहे हो बुक ले लो भाईया कक्छानों की बुक लेके बैठो तब ही मज़ा आएगा यहां दिख रहा है ना अगर बुक नहीं लिये रहोगे तो मज़ा ना आएगा याद रखना कच्छानों की किताब लेके बैठो यह ऐसे है उसके बाद का है यह ऐसे है भाईया बहुता गड़बर टाइप का है यह ऐसे है थोड़ा सा जुका हुआ अंदर को यह है और यह यूं आया है और यूं गया है कि यहीं पंतलब कोना पर ही मिला है इनके नाम है पी क्यू और आर यस ठीक है इसका जो जहां पर दोनों आके मिल रहा है वो टी है अब आप लोग यह बताओ तीसरे वाले में देखकर के यह थार्ड नंबर फिगर है कि क्या इसमें आपको दो चित्र दिख रहा है पहले यह बताओ दो फिगर दिख रहा है कि नहीं हाँ नहीं नितेष कुमार बताओ ए टू कलासेज बोलो कमेंट नहीं करोगे यह तुंहलों कोसिस नहीं करोगे तो मैं पढ़ाओंगा भी नहीं जान लो थीक आईसे मैं घदों को पढ़ाता नहीं हूँ Puosis करो हान नहीं आ रहा तो बोलो नो जिनको नहीं पता वो नो Tips करे लेकिन कमेंट हर कोई करेगा और जो छात्र सुरु से नहीं देखे हैं वह सी इस वीडियो में बाद में कमेंट करेंगे उनको लिंक मिल जायगा उनको लिंक मिल जाbi के Uh कैसे क्या सब मिल जाएगा कोई दिक्कत नहीं है आप हमारा गुरुप भी जॉइन कर सकते हो टेली ग्राम का या वाट्ट सब का उसमें सारी इंफॉर्मेशन मिलती है आयूस एफ एफ बच्चा तुम तो भूद बनके आये हो का है कौनो मारा बारा लतिया लतिया के का आज हां ऐसे बूद बनके का है आये हो देखो इसमें दो फिगर है एक तो आपका चतुर्भूज है पी क्यू आरियस और एक इसमें तिर्भूज भी है कौन ये टी क्यू आर है न दो तो कुश्चन में क्या कह रहा है एक बार फिर से पढ़ ले प्रफन कह रहा था काक्छा नौकी एंसी एर्टी गडित प्रफना वली नौद असमलो एक सवाल नंबर एक प्रफना नंबर एक निमनलिखित आकरतियों में से कौन सी आकरतियां एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित हैं ऐसी इस्थिती में उभैनिष्ट आधार मतलब कामन आधार और दोनों समानतर रेखाएं लिखिए और दोनों समानतर रेखाएं लिखिए तो देखो ये भी यस होगा, इसका अंसर भी यस होगा, इसका यस क्यूं होगा, क्योंकि बच्चा इसमें भी दो समांतर रिखाएं कौन-कौन सी हैं, ये PQ हैं और RYS हैं, और इनका दोनों का कामन आधार जो है, वो QR है, क्योंकि ये तिरभूज जो बना है, TQR, वो भी QR बेस पर ही बना है, थिक है तो आप यहां पर क्याly खोगे यहां पर लिखो इस हो गया लिखू कौमन आधार एयर फिर इस इसमें बुक में कहा वैसे लिक लो हिंदी में उभाइनिस्ट लिखा है का 4 ना वार बराबर कितना बच्चा wraps है और समांतर रेखाएं कौन हैं लिख लो नीचे गांग समांतर रेखाएं बराबर कि पी क्यू कामा आर्यस को समझ में आया ना नीचे देखो थोड़ा सा कम दिख रहा है न यह जो कट गया है मैं दिखा दे रहा हूं उसको टेंसन मतलों चलो देखो यह पी क्यू आरेफ लिखा है समझ गया ना क्या बझे दुख बहाब हुग को या जलदी बर या समझ गये तुरंत बहुं और चैनल को सब्सक्राइब चैनल का नाम यह नहीं पता है यहां पे लिख देख दे रहें यह नाम है इसको यूणे बोलो गैं गूगल प्यूटूव्पे कहीं बी तो मिल चाएगा बी यार É study कुछ बच्चे PVR इस्टूडियों बोलते हैं तो इस्टूडियों बोलने पर भी मिल जाता है क्योंकि चैनल इतना बड़ा हो गया है तुम गलत सही कुछ भी बोलोगे वो मिल जायेगा एम्डी मस्त कुईन सेख राहूल सत्यना रायन बहुत अच्छे बेरी गुड देखो जो बच्चे कमेंट करते ना बहुत दिल के करीब होते हैं अच्छा लगता है और जो गदहा टाइप के रहते हैं कुछ बोलवाई नहीं करते ना उनको मन करते ना उठा-उठा कला से बाह और कौन-कौन नहीं लिया है कौन-कौन किताब लेके बैठा है कौन-कौन नहीं लिया है यास या नो किताब है कि नहीं सब के पास और जिनके पास नहीं है ना गधों कल से बुक लेके आना नहीं तो हम बलक कर देंगे सीधा-सीधा कल से किताब लेके आना सभी किताब कक्छा पढ़ लोगे तो कोई भी बोर्ड है यूपी बोर्ड है जहारखंड बोर्ड है कोई भी बोर्ड से हो कहीं से भी हो सब का हो जाएगा कमपलीट लेकिन आपको में एंसी आंटी पढ़ना है एंसी आइटी जो आपकी सीबसी वाली होती एक प्रकार से भाई समझ गए न हिंदी स्टेटर लिये हो आ रहा है ठीक है कुल दीप पिटाई कर दें अमित कुमार भाई इसमें जूट भी बोल रहे हैं कुछ ऐसे गदें म फिर बुक लिये हो तो चौथा नंबर को इस चन देखो चौथा नंबर का चलो फिकर बनाओ अभी जो तुमारी वाली उससे बात कर रही न अभी हम पीटेंगे भी समझ रहो ना गडबड हो जाएगा फिर चलो इसको फिकर बनाओ इतना अच्छा है कि बता भी दे रहा दे है कितने समझदार है अईसे बना है ना चित्र चौथा नंबर की नहीं थोड़ा छोटा है रहा है हुआ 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 है बड़ा गंदा हो गया नाक में स्याही लग गई बढ़ा बद्बू करता है यसे ही लेकिने बड़ी खतरनाक है भाई साहथ होड़ा रुक जाया तो पता है पता क्या है कि अब तो लगी गई चलो ठीक है आख यह थोड़ा सा छोटा बना था ना मजा आया की नी आया थोड़ा थोड़ा देख रहे हो यह सब कख्षा नहुं में है ठीक है वेते ले लो मौज ले लो टाइम है अभी जो पूछ रहे हैं सपना कहां से हो पूजा कैसी हो ना बेटा अभी जब जिन्दगी की दोड़ में आओगे तब तुम्हें पता चलेगा सपना भी छुट जाएगी पूजा भी छ है कि अहीं किताब लेकर बैठेऄ ओ पिर दिक्कत ही क्या है अएक हिस आफ दिशाय बनाके इनका दोनों का आदहार वीम्त मैं दो जोंड दो फिगर बन रहे ह Saget आफ क्या उनका बेस एक ही है अलग-अलग है लो बताओ इन दोनों का बेस एक ही है या अलग अलग है वी क्यू आर बोलो जल्दी बोलो इसमें एक आपको समांतर चतुरभुज दिख रहा है एक तिरभुज दिख रहा है दोनों का आधार समान है की नहीं संतोस मिसरा जी बताइए रवी संकर सोनम देवी जिनके पास किताब नहीं किताब ले लो जिनके पास किताब नहीं है किताब ले लो ठीक है एक जुलाई से सभी किताब लेके आएंगे आपके पास 4-5 दिन का टाइम है किताब लेने का 4-5 दिन का टाइम है किताब लेके आएंगे एक जुलाई से नहीं सबको बलक कर देंगे जिनके पास बुक नहीं रहेगी और तुम यह मत जानो के विक नहीं लिए क्योंकि हम पूछेंगे बूक होगी तभी तो देख पाओगे तभी तो बताओगे क्या चलो समझों कि इन दोनों का बेस तो एक ही है बच्चा लेकिन इसमें कुछ खासियत है कुछ डिफरेंट है वो क्या है इनका बेस बीसी है दोनों का अगर हम तिर्भुज पी क्यू आर की बात करें या फिर आपका यह जो समांतर रिखाएं एबी और सीडी है इन पे जो समांतर चतुर्भुज बन रहा है उनका आधार तो एक ही है लेकिन उसमें समस्या है कौन सी कि यह आधार बीसी है अगर बीसी है तो यह पी क्यू बीसी के बराबर थोड़ी है बोलो बराबर है क्या यह बराबर होनी चाहिए था ठीक है यह इक्वल होना था इक्वल नहीं है यह इक्वल नहीं है इसलिए जो क्योंकि इनके आधार जो है वो एक बराबर नहीं है नाम तो वही है बुजाओं का लेकिन बराबर नहीं है भाई छोटी बड़ी है ना आधार कि तयारी कर रहा हूं बुक नहीं लिया मैं बहुत अच्छी बात है प्रेम तिवारी प्रेम जी नाम तो बहुत सुंदर है आपका और एक जुलाई से चलेगी वन पॉइंट वन ठीक है एक जुलाई से चलो तो नो हो गया क्यों क्योंकि भाई बीसी की लंबाई अगर छे सें साल बार-बार पढ़ना चाहिए बार-बार पढ़ोगे ना तो आधा वैसे ही याद हो जाएगा प्रियंका यादो या आज से ही सुरू हुआ है प्रियंका यादो जितने भी कच्छा-9 के बच्चे हैं वह समझ जाए कच्छा-9 की गडित आज 25 जून से सुरू हो चुकी है साम को सात बजे लाइव क्योंकि क्लास चली थी लाइव अक्टूबर में काफी वाइरल हुआ उस वीडियो में लगबख 301 लाक बच्तों ने देखा है और हर दिन उसे 2000 बच्चे देखते हैं रोज ना इन своफियं उस्वाल करते हैं मैसज करते हैं तो गये mathना debated क्लास चलान तबी चलेगा इसलिए सब को सूचीत करदो 5 ढिन का टाइम ये 5 दिन का टाइम है सब को बता दो कि फ्री कलाश चल रही है अब सामको 7 कुछ ठीक है कि आ कि जलो समझो कि क्या क्या कर रहे थे कहां पहुंचे थे हम question number 1 का चार नंबर पार्ट हो गया question फिर से पढ़ने पहला क्या था कहरा कि निम्नलिखित आकरतियों में से कौन सी आकरतियां एक ही आधार और एक ही समानतर रेखाओं के बीच इस्थित है ऐसे इस्थिती में उभैनिष्ट आधार और दोनों समानतर रेखाओं के नाम लिखिए ऐस समध में याधार करनल रहे है दोनों मतलब जो दोनों फिगर इसमें बने तो अब遊戲 समानतर रेखाओं के बीच में यह बनें लेकिन इसमें ऐसा नहीं है इसमें धुश्या पूझर्वाल vine तो वाला जोटा है इसलिए नो है ।क है इसलें समझ गए ना चिन्तामन दैसेल जी आरा समझ में अब इसे एक माफिया बच्चा पढ़ लो बेटा पढ़ लो अच्छा होगा चलो सभी बच्चे NCRT की किताब ले लें NCRT बुक यूपी बोर्ड सीब्सी बोर्ड बिहार बोर्ड सब में कॉमन होता है क्योंकि सिलेवस सब में NCRT ही होता है अगर आप कोई राइटर की लेते हो जैसे मनुहर्य परकासन हो गया नगीन परकासन लच्छमी पता नहीं कौन-कौन बहुत सारी बुकें आती हैं तो उसमें आप कोईश्चन देखोंगे तो आगे पीछे होगा ठीक है जबकि अध्याय वही होंगे देखो एक बात यहां पर सुन लो बहुत से बच्चों के सवाल होते हैं ठीक है वो क्या है बच्चा जो आपका सिलेवस है जैसे संख्या चेतरफाल बृत यह सब सभी किताब में दिये हैं बस यह है किसी में यह पहले दिया है उसमें बाद में दिया है उसमें पहले दिया उसमें बाद में दिया है किसी में exercise 1.1 दिया है तो किसी में exercise 1a दिया है 1b दिया 1c दिया है तो आपको क्या करना है आपको चीजें समझना सिर्फ आपको नियम सीखना है किताब लेकर के अपने सवाल नहीं मिलाने नहीं तो परेसान रहोगे टेंशन में रहोगे समझ रहो ना अगर को नहीं मेरे में 1.1 में तो यह ऐसे नहीं बना है उसमें तो यहां पर A B की जगा P Q लिखा है अरे गदों फिगर तो ऐसे ही बना हो ठीक है NCRT किताब में 6-3-9 होता है बिहार बोर्ड वाले में दिया है कि भाई आस तीन में 5 जोड़ेंगे तो 8 होगा अब तुम कहोगे ससुरा यह तो अमरे में सवलवे नहीं है तो जोड़ने का नियम यहां से सीख लोगे तो इसको भी तो कर लोगे ना जोड़ने का नियम तो वही है न दोनों जगा बोलो वही है न कुछ अलग तो नहीं है न अब यूपी बोर्ड में माल लो इसकी जगा पर कुछ और एडवांस में 9-3 दे दिया तो 9-3 कितना हो गय एंसी आर्टी में जो जोड़ने का नियम बताया गया वही उपी बोर्ड में भी होगा सीबेसी में भी होगा बिहार बोर्ड में सब में वही होगा गरिमा यादो आरा कमेंट आपका ठीक है सीतल प्रेमतिवारी समझ गए न तो इस लिए नहीं ये बच्चों की बहुत सिकायत होती है कि सारा आप बिहार बोर्ड नहीं पढ़ाते हो आप यूपी बोर्ड नहीं पढ़ाते हो एंपी बोर्ड जहारखन बोर्ड बहिया जितन यह हो गया तो बच्चा आपका एठी पच्वा भी है इसमें फिगर पाच्वा वाला ले लो पाच्वा बड़ा जीव ट्राइब का बना है अच्छा वैसे आप कर लोगे ना यह सब आप लोग कर लोगे की करवाएं यह भी रेनू भरत द्वाज देखो अब पाच्वा नं जो किजा भागना यह ऐसे है ऐसे है और यह क्या है मालूम है यह थोड़ा ऐसे है अंदर को दब रहे हैं और ऐसे आ करके ऐसे है देखो समझो जिनके पास किताब हैं वो तो समझ गए उनका तो काम हो गया जिनके पास किताब नहीं है वो अपना चाटा गटास देख रहे है मतलब समझ रहे हो यह D है और यह Q है ठीक है ना बच्चा चलो अब यह बताओ क्या बताओगी इसमें कोई दो तीन चित्र दिख रहा है क्या क्या दिख रहा है बताओ बताओ जल्दी बताओ दिख रहा है कि नहीं दिखो बच्चा इसमें भी आपका क्या होगा यह सोगा कि नो बताओ समान आधार है कि दोनों चित्र जो है समान मतलब समांतर रेखाओं के बीच बने है एक ही अधार पर बने हैं कि नहीं नहीं कि बने है ना लिखो यह अधार A.D. कौन सा है उभैनिष्ट है यह बेस है ना यह एक ही सिंगल बेस पर सब बनाया ना यह भी देखो यह इस गया है यह वी सब इसी पर गया है तो क्या लिखोगे उभैनिष्ट आधार बराबर A.D. क्या है उभैनिष्ट आधार क्या है A.D. है और दोनों जो समांतर रेखाएं हैं आपकी कौन सी है अरे यही A.B.C.D. ह समांतर A.B.C.D. क्या है समांतर रेखाएं हैं लिख लो समझ में आया ना सबको समझ में आया बिल्कुल बहुत अच्छे गरिमा यादो बहुत अच्छे ठीक है देखिए जो बच्चे समझ रहे हैं अच्छे से समझ रहे हैं उनको समझ में आ रहा है जो इसी में लगे हैं ह हम बलाग कर देते हैं बस कुछ बार देखते हैं कि हाँ यह कितने हद तक जा सकते हैं देखो एक स्टेटस वीडियो नाम से कमेंटार आना लायक प्रियंका कैसी हो मतलब यह पैदा इसलिए हुए है इनको न पढ़ना है न पढ़ने देना है बाबू अगर कच्छा 9 में हो तो पढ़ लो अभी टाइम है ठीक है तो आपका 9.1 खतम हो गया exercise 9.1 खतम हो गया आपका कल चलेगा इसके आगे ठीक है एक जुलाई से पहले चैप्टर से चलेगा एक जुलाई से पहले चैप्टर से चलेगा आप लोग सभी साथियों को अपने बता दो अभी बच्चे केवल 60-70 बच्चे हैं यह बच्चे 2-300 होने चाहिए लाइब में बिल्कुल पहले अध्याय से लाश् क्लास बंद किया जाए, पिर टाइम हो गया है कि नहीं अच्छिद्धी गेमिंग ठीक है जिद्धी गेमिंग कमेंट आरा जबच्च आपका ठीक है तो बंद किया जाए सभी समझ गए किसी का कोई सवाल है क्लास के बारे में तो बताओ गरिमा, ठीक है, कमेंट आ रहा है, अन्सू मिस्रा, हाँ डेली चलेगा साम को साथ बजे, डेली चलेगा साम को साथ बजे, रवी संकर, सोनम देवी, हंसराज बर्मा, मैं आपका वाटसअप नंबर लिया और वाटसअप पे क्या लिखूँ, वाटसअप पे तुम कुछ ना लिखो बच्चा ठीक है यहीं पे रहो या फिर टेलीग्राम चैनल जॉइन कर लो हाँ जो भी साथ ही डेली कलास के लिंक चाहते हैं वो टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें मोबाइल में वहाँ पे पीबीर स्टडी जॉइन करें और एक बात और सुन लो हाँ कलास की सारी अपडेट के लिए न आप पीबीर स्टडी को फेस्बुक पर ट्विटर पर और इंस्टाग्राम पर इसमें से जो भी चलाते हो फालो जरूर करो ठीक है समझ रहो ना हर जगा फालो करो कहीं भी लिखके सर्च करो पीबीर स्टडी नाम आपको वही लिखना है चा कि नरेंद्र मोधी क्या मुझे नीट और जही पॉस्ट पॉन करनी चाहिए भाई मोधी साहब तो खुदी आकर हमारी कलास में ऐसे पूछें तब तो फिर बाती क्या है तब तो फिर देश सुधर जाए हमें ऐसे ऐसे काम करवा दें लेकिन यही तो मुसीबत है कि मोधी जी कि हम लोगों की बात ऐसे करें कि देख रहे हो ऐसे ऐसे बच्चे हैं नरेंद्र मोधी जी की नाम से आइडी बना लिया वाई कि कमाल है ठीक है फिर बंद किया जाए किसी का कोई सवाल है नहीं न चलो फिर हां फिरी क्लास होगा डेली स्ब्लाकर साम को साथ बजे से तो बंद चीजा जाता है फिर आज के लिए इतना ही बच्चे तो आप जूढ रहें समय भै क्या बात भी तक तो जुढे नहीं आप लोग कलास खतम होने वाली हुई तो जुड़ गए तो इसलिए हम थोड़ा रुख जाते हैं दो मिनट देखो बच्चा कलास खतम हो गई है बाबु जो अभी अभी जुड़े हैं जो अभी अभी जुड़े हैं वो जान ले कलास खतम हो गई है ठीक है बीके जोन बच्च बज़ कर 40 मिनट तक चलेगी आपको डेली जुड़ना है टाइम पर और पढ़ना है घर बैठे बिल्कुल फ्री बिल्कुल फ्री पढ़ना है घर बैठे पढ़ना है डेली जुड़ना है साम को साथ बज़े और साम को साथ बज़े से साथ बज़ कर 40 मिनट तक चलेगा ठीक है अध्याय 9 आज पढ़ाया गया है एक जुलाई से पहला अध्याय पढ़ाया जाएगा मिनाक्षी बर्मा कमेंट आ रहा है बताइए दिकास सर्मा फिरोज पतेल आयुस नीरज सब का कमेंट आ बच्चा सभी का आ रहा है जितने भी छात्र जुड़ें सब का रहा है सभी छात् बेढिड और क्लास को लाइग करो यार अपकी जिम्मधारी है ख़िएक करो हंडरेडड पलस बच्चे आने जहीए कल की कले कला समें सौभ और पैज़ी। विताब ले लो सभी एंर आट वाली